Hello friends, Zaika India ka YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे सलाद। सलाद बनाना बेहद आसान है। कई अलग-अलग तरीके की सब्जियों और फलों को शामिल करके तरह-तरह के सलाद बनाए जाते हैं। ऐसी ही एक आसान रेसिपी हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। ये सलाद बहुत हेल्दी है और किसी भी मील के साथ इसका कॉम्बिनेशन बिल्कुल परफेक्ट है। तो चलिए शुरू करते हैं। आसान फूड रेसिपीज़ के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन दबाना ना भूलें। सलाद बनाने के लिए हमने लिए हैं अमरूद, खीरा ककड़ी, टमाटर, शिमला मिर्च, प्याज, गाजर और आधी पत्ता गोभी। सारी सब्जियों और फलों को हमें इस तरह से कट कर लेना है। देखिए, आप इसमें अपने पसंद के अनुसार और भी फल और सब्जियां ऐड कर सकते हैं। अब एक बड़े मिक्सिंग बोल में इन सारी सब्जियों और फलों को हमें ट्रांसफ़र कर लेना है। देखिए, सलाद जो है वो सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। इसे खाने से शरीर में विटामिन्स, मिनरल्स और फाइबर्स की कमी पूरी होती है। डाइट में सलाद शामिल करने से पाचन क्रिया दुरुस्त होती है। साथ ही में वेट लॉस के लिए सलाद बहुत ही फ़ायदेमंद है। इस सलाद को बनाने के बाद आप तुरंत भी खा सकते हैं, लेकिन जब आप इसे बनाकर एक घंटे के लिए फ्रीज़ में रखेंगे और बाद में खाएंगे तो और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगा। देखिए, हमने मिक्सिंग बोल में सारी सब्जियां और फल ऐड कर लिए। इसमें हम ऐड कर देंगे 2 टेबलस्पून हरा धनिया और ऐड करेंगे 3 टेबलस्पून अनारदाने। अब ऐड करेंगे हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर। देखिए, आप लाल मिर्च पाउडर की जगह चिली फ्लेक्स भी ऐड कर सकते हैं। साथ ही में ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून या फिर स्वाद अनुसार नमक और ऐड करेंगे 1 टीस्पून चीनी। अब हमें इसमें ऐड करना है ऑलिव ऑयल यानी कि जैतून का तेल। इस तेल के बहुत से हेल्थ बेनिफिट्स होते हैं। अगर आपके पास ये अवेलेबल हो तो आप इसे ज़रूर से ऐड कीजिएगा। 2 टेबलस्पून जितना ऑलिव ऑयल इसमें ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो खाने के लिए तैयार है हेल्दी और टेस्टी सलाद। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे zaika India ka YouTube channel पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।